तो दोस्तों आज हम लोग सुबह सुबह रेडी हो गए और हम लोग जाएंगे आज कल्याणी दुर्गा पूजा देखने के लिए। और जीत ने काफ़ी अच्छा ब्लैक शर्ट पहना था और ये जो शर्ट मैंने पहना ये मुझे जीत ने गिफ्ट किया था और काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो मैंने काफ़ी फ़ोटो लिया, वीडियो लिया, फिर जीत बहुत अच्छे पोस्ट से वीडियो ले रहा था। उसके बाद हम लोग निकल गए और सबसे पहले हम गए Kalyani IIT more का जो सबसे बड़ा पूजा पंडाल था। अभी दोपहर का टाइम था लेकिन इतना ज़्यादा भीड़ था कि पूछो मत, बहुत ज़्यादा भीड़ था। फिर हम लोग अंदर गए, अंदर काफ़ी सुंदर था और इतना अच्छे से उन लोगों ने डेकोरेट किया था। ये जो पूरा चमक रहा था पूरे कांच का था और इतना भीड़ इतना भीड़, पूरे हम लोग पसीना पसीना हो गए लाइन पे खड़े होके और हम लोग ठीक से देख भी नहीं पाए क्योंकि सब लोग फ़ोटो वीडियो ले रहे थे। तो, तो हमने भी कोशिश किया थोड़ा मोड़ा वीडियो लेने का, लेकिन यहाँ का जो दुर्गा माँ का मूर्ति था वो मैं ठीक से देख ही नहीं पाया। यहाँ के जो गार्ड लोग बोल रहे थे निकलो निकलो, फिर हम लोग वहाँ से निकल गए। उसके बाद बाहर आके हम लोगों ने थोड़ा पानी पिया क्योंकि अंदर इतना ज़्यादा भीड़ था, पूरा पसीना पसीना हो गए थे। और बाहर से एक बहुत अच्छा व्यू आ रहा था पंडाल का। चीन का एक फेमस कैसीनो है ग्रैंड लिस्बो, उसके हिसाब से ये पंडाल बनाया गया है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पूजा पंडाल पे आ गए। यहाँ का मूर्ति देख के मुझे इतना अच्छा लगा, मतलब काफ़ी ज़्यादा सुंदर था और बहुत ज़्यादा, और काफ़ी यूनिक भी था। मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा ये। और यहाँ पे उतना भीड़ नहीं था तो हमने बहुत अच्छे से फ़ोटो लिया, वीडियो लिया और जितनी यहाँ पे काफ़ी बहुत वीडियो लिया जितने, और हम दोनों ने पिक्चर भी लिया थोड़ा मोड़ा। तो जीत यहाँ पे प्रणाम कर रहा था, उसका मैंने एक वीडियो निकाला। तो हम लोग ऐसे कर रहे थे लेकिन मज़ा आ रहा था बहुत। फिर उसके बाद हम लोग वहाँ से निकल के रथतला चले गए। कांचरापाड़ा का जो रथतला का वहाँ का पंडाल बनाया गया था, ये चंद्रोदय मंदिर। तो असली वाला चंद्रोदय मंदिर कहाँ पे है मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ का पंडाल देख के मुझे काफ़ी सुंदर लगा। अगर रात को आते तो और भी अच्छा लगता क्योंकि लाइटिंग में बहुत अच्छा लगता, लेकिन दिन के टाइम भी अच्छा लग रहा था। फिर हमने दुर्गा माँ का मूर्ति देखा और फिर हमने प्रणाम किया माँ को, काफ़ी सुंदर लग रहा था। और, और यहाँ का जो अंदर का डेकोरेशन था वो भी काफ़ी सुंदर था, मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पूजा पंडाल पे हमने पूजा देखा। यहाँ का दुर्गा माँ का जो मूर्ति था वो काफ़ी सिंपल था लेकिन अच्छा लग रहा था। उसके बाद हम दोनों को बहुत प्यास लग गया था, फिर जितनी लस्सी पिया और मैंने पानी पी लिया था। फिर नेक्स्ट पूजा पंडाल पे आए, यहाँ का भी दुर्गा माँ का मूर्ति हमने देखा और काफ़ी सुंदर लगा। मतलब सब एक से बढ़कर एक सब मुझे सुंदर लग रहे थे और इतने अच्छे थे। यहाँ पे भी हमने काफ़ी वीडियो लिया और फ़ोटो भी हम लोग ले रहे थे। और क्योंकि दिन के टाइम था और पंडाल खाली था तो अच्छा लग रहा था, तो जितना मर्जी चाहे आप यहाँ पे फ़ोटो लो, कोई कुछ नहीं कहेगा, अच्छा लग रहा था वो। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पूजा पंडाल पे चले गए और कांचरापाड़ा का जो बागमोर है यहाँ पे काफ़ी सारे पूजा होता है। फिर जीत यहाँ पे माँ दुर्गा का फ़ोटो खींचने लग गया। वो छोटी मूर्ति बनाया हुआ था वहाँ पे एकदम, तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा था। फिर हमने यहाँ का जो बड़ा मूर्ति था वो भी हमने देखा और ये भी बहुत अच्छा सुंदर था। क्योंकि अभी दोपहर का टाइम है तो थोड़ा गर्मी भी लग रहा था लेकिन अच्छा भी लग रहा था। मतलब एक से बढ़कर एक दुर्गा माँ का मूर्ति हम लोग देख रहे थे। वहाँ पे काफ़ी पंडाल होता है और यहाँ पे जीत ने थोड़ा फ़ोटो खिंचाया और हमने भी थोड़ा वीडियो ली <laughs> तो काफ़ी सुंदर लगा। उसके बाद नेक्स्ट पूजा पंडाल पे हम लोग चले गए। यहाँ पे एक सीनरियो बनाया गया था, पूरा एक जहाज़ जैसे पूरा एकदम, और काफ़ी सुंदर था। एंट्रेंस में ये था और ऊपर महादेव का जो छवि लगा हुआ था। फिर उसके बाद हम लोग अंदर गए, अंदर भी काफ़ी सुंदर था और दुर्गा माँ का मूर्ति जो था यहाँ का वो काफ़ी अच्छा था और डेकोरेशन भी काफ़ी अच्छा बनाया गया था अंदर पूरा एकदम। मतलब पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये छोटे जगह पे इन लोगों ने बहुत अच्छे से मैनेज किया और काफ़ी सुंदर बनाया। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पूजा पंडाल पे चले आए। ये बागमोर का त्रिपर्णो क्लब है, ये बहुत ज़्यादा फेमस है और काफ़ी सुंदर बनाया है। लग रहा है एकदम अंडर वाटर हम लोग हैं, मतलब चारों तरफ पूरा नीला था पानी के जैसा। फिर नेक्स्ट पूजा पंडाल पे आ गए। यहाँ पे काम अभी भी चल रहा है, लेकिन बहुत अच्छा लगा मुझे ये, मतलब थोड़ा सिंप्लिसिटी लगा, लेकिन सिंप्लिसिटी के अंदर भी काफ़ी सुंदर था और काफ़ी मुझे पर्सनली ये बहुत अच्छा लगा। बाहर के बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं कि Durga Puja मतलब कैलकाटा का Durga Puja, सिर्फ ओनली बेस्ड ऑन कैलकाटा, लेकिन आसपास के जो डिस्ट्रिक्ट है हावड़ा, हुगली, नदिया, उत्तर चौबीस परगना या दक्षिण चौबीस परगना, काफ़ी अच्छा पूजा पंडाल बनता है वहाँ और बहुत ज़्यादा अच्छा। मतलब हम लोग कल्याणी पे आए, ये नदिया डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और काफ़ी सुंदर, मतलब इतने अच्छे अच्छे पंडाल हमने देखा, इतने अच्छे अच्छे दुर्गा माँ का मूर्ति हमने आज देखा पूरा, मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे। और मैं हर साल आता हूँ कल्याणी, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है ये जगह। उसके बाद नेक्स्ट पूजा पंडाल पे हम लोग आ गए। जब मैं दूर से ये पंडाल देख रहा था तब मुझे लग रहा था ये कोई स्ट्रक्चर है या कोई हॉस्पिटल है, लेकिन पास में जब आए तब पता चला कि ये पूजा पंडाल है। तो यहाँ का जो दुर्गा माँ का मूर्ति था काफ़ी यूनिक सा था और रंग भी बहुत अच्छा था और काफ़ी सुंदर भी था। और पंडाल के चारों तरफ काफ़ी अच्छे से डेकोरेट किया गया था। मैं थोड़ा दिखाता हूँ सबको। तो ये मुझे काफ़ी सुंदर लगा और ये जो स्ट्रक्चर है काफ़ी सुंदर था और इतना खर्चा किया है अंदर, देख के ही आपका मन भर जाएगा और इतना ज़्यादा सुंदर था, मतलब मन नहीं कर रहा था जाने का। मैं तो इतना फ़ोटो वीडियो सब ले रहा था। उसके बाद जीत ना थोड़ा थक गए थे क्योंकि हम लोग सुबह से चल रहे, थोड़ा पैर में दर्द भी कर रहा था, लेकिन अभी बहुत पूजा हमें देखना है तो हम लोग <laughs> फिर से चलने लगे। उसके बाद हम लोग आ गए नेक्स्ट पूजा पंडाल पे और यहाँ पे इतना अच्छे से डेकोरेट किया गया है, बहुत ज़्यादा सुंदर और इतने बड़े-बड़े मार्क्स लगाया गया है, बहुत मतलब आप जितना देखोगे आपका मन नहीं बढ़ेगा, इतना अच्छा है और इतना सुंदर और कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा था और काफ़ी मुझे इतना अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा, मैंने बहुत वीडियो निकाला इसका और मुझे सच में मतलब पर्सनली मुझे आज ये बहुत अच्छा लगा ये पंडाल। और सबसे बड़ी बात जो है, छोटी सी जगह पे इन लोगों ने इतने अच्छे से डेकोरेट किया है, इतना डिटेलिंग किया है, ये बहुत ही काबिल तारीफ़ है और मुझे सच में अच्छा लगा। मतलब दिस इज़ टू गुड. लेकिन यहाँ पे इतना ज़्यादा भीड़ नहीं था, ये मुझे हैरान कर दिया। इतने अच्छे पैंडल पे कोई उतना ज़्यादा भीड़ नहीं है।
बहुत ज़्यादा भीड़ होना चाहिए, लोग देखना चाहिए, इन लोगों ने इतना मेहनत किया है तो सबको देखना भी चाहिए। फिर यहाँ का जो दुर्गा माँ का मूर्ति था मतलब लग रहा था पूरा एकदम धातु का बना हुआ है, काफ़ी सुंदर था। और यहाँ पे इन लोगों ने ये स्ट्रक्चर भी लगाया था तो मैंने थोड़ा अपना वीडियो निकाला यहाँ पे। तो हमने थोड़ा रेस्ट किया, यहाँ पे पंखा भी चल रहा था, थोड़ा हमने हवा खाए <laughs> अच्छा लग रहा था। फिर दोपहर का टाइम था। उसके बाद नेक्स्ट पूजा पंडाल पे आए, वहाँ का दुर्गा माँ का मूर्ति हमने देखा, लेकिन ये मूर्ति काफ़ी देखा हुआ लग रहा था। जब हम लोग कल्याणी का पूजा देख रहे थे आज मतलब स्टार्टिंग में, तब हमने ऐसा मूर्ति देखा था। उसके बाद नेक्स्ट जो दुर्गा माँ का मूर्ति देखा, ये भी काफ़ी सुंदर था, मतलब सब एक से बढ़कर एक काफ़ी अच्छा लग रहा था। उसके बाद नेक्स्ट पूजा पंडाल पे हम लोग आए, यहाँ पे बहुत अच्छा थीम बनाया गया था। सत्यजीत रे जो बंगाल के मशहूर फिल्म डायरेक्टर थे, उनके ऊपर पूरा ये बेस था, तो काफ़ी अच्छा लगा। और जिन जिन फिल्मों को उन्होंने डायरेक्ट किया था, सभी फिल्म के पोस्टर यहाँ पे लगा हुआ था, काफ़ी सुंदर लगा। और यहाँ का दुर्गा माँ का जो मूर्ति था वो भी बड़ा सुंदर था। हमने दुर्गा माँ को प्रणाम किया और काफ़ी सुंदर तरीके से सजाया गया था। मुझे पर्सनली बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। जिन लोगों को फिल्में देखना पसंद है वो लोग सत्यजीत राय का नाम नहीं जानते, ऐसा हो ही नहीं सकता। वो इतनी ज़्यादा फेमस मशहूर डायरेक्टर थे हमारे बंगाल के और उनको ऑस्कर भी मिला था। और ये पंडाल काफ़ी काफ़ी सुंदर था, बहुत ज़्यादा सुंदर, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और एंट्रेंस में ये लोग ये बनाए थे, ये भी बहुत ज़्यादा सुंदर था। तो हम लोग पूरा सुबह से पूजा देख रहे हैं, अभी शाम हो गया है तो काफ़ी पैर में दर्द भी कर रहा था और हम लोग थक भी गए थे और हमें भूख भी लग रहा था। तो हमने सोचा कि आज यहीं पे स्टॉप करते हैं, मतलब ज़्यादा पूजा और नहीं देखेंगे, एक और पूजा देखेंगे, उसके बाद घर चले जाएंगे। तो ये हमारा लास्ट पूजा पंडाल था। ये पूजा पंडाल काफ़ी मज़ेदार था और काफ़ी सुंदर भी था। तो यहाँ का जो दुर्गा माँ का मूर्ति था वो काफ़ी सुंदर था और बेसिकली मुझे यहाँ अच्छा लगा। फिर मैं फिर मैंने इस पंडाल का थोड़ा वीडियो निकाला। ये पर्सनली मुझे अच्छा लगा, मतलब डेकोरेशन बहुत अच्छा था और कलर कम्बिनेशन जो था वो मुझे अच्छा लगा, मतलब इतना ज़्यादा कलरिंग लगा, कलरफुल लगा, वो काफ़ी सुंदर था। फिर इवनिंग का टाइम है, उसके बाद रात होगा तो और भी अच्छा लगेगा लाइट की वजह से। और मैंने थोड़ा वीडियो निकाला पंडाल का, क्योंकि पंडाल बहुत अच्छे से डेकोरेट किया गया था, इतना ज़्यादा कलरिंग लग रहा था, पूरा कलरफुल लग रहा था। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो फॉलो कर देना। टाटा बाय बाय सब।